नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर से नेक के डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। यहाँ पर इस डिज़ाइन के लिए हम बॉट नेक बना रहे हैं। बॉट नेक का यहाँ चौड़ाई हमने चार इंच की और लंबाई साढ़े तीन इंच की ली है और इस तरह से बॉट नेक को ड्रॉ करेंगे और इस नेकलाइन के आगे आगे one point two five inch का मार्क करेंगे। ये मार्क हमें इक्वल चाहिए क्योंकि ये कुर्ती की राइट साइड में शो होगा, इसलिए यहाँ हम मेज़र करते हुए 1.25 इंच का मार्क करेंगे और इस नेकलाइन को हमें कट कर देना है। इस तरह से ये हमारा बॉटनेक है और इसकी डिज़ाइन के लिए हमें ये लुफ्स रेडी करने हैं। ये स्क्वायर में कुछ पीसेस हैं, तीन तीन इंच की लंबाई और चौड़ाई है और ऊपर से एक कॉर्नर को ये मोड़ते हुए यहाँ ये रोल देना है और इसके बाद में नीचे से इस तरह से छोटी छोटी सिलवट लेते हुए इनको एक साथ में कर देंगे और यहाँ से हमें सिलाई लेनी है इसकी। इस तरह से इसके ऊपर ऊपर सिलाई ले लेंगे और ऐसे ही ये सारे के सारे हमें तैयार करने हैं। इस तरह से ये हमारे रेडी हो गए हैं और इनका एक्स्ट्रा जो मार्जिन है वो हम ट्रिम करेंगे। ज़्यादा जो इतना मार्जिन है वो हम ट्रिम करेंगे और ये हमारे सारे रेडी पीस इनको अभी हम फ़िलहाल रख देंगे। यहाँ देखिए हमने बॉटनेक को फैब्रिक पे पेस्ट कर दिया है और कुर्ती के कपड़े में ही पेस्ट करना है। एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको टर्न करते हुए किनारे पे हमें सिलाई लेनी है। इस तरह से एग्जैक्ट किनारे किनारे पे हम ये सिलाई लेंगे। ये सिलाई करने के बाद अभी से हमें कुर्ती की रॉन्ग साइड में प्लेस करना है। सेंटर से सेंटर मिलाते हुए यहाँ पर कुर्ती के रॉन्ग साइड में प्लेस करेंगे और नेकलाइन के पास पास में सिलाई लेनी है। एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे और यहाँ जो गोलाई है वहाँ पर कुछ कट्स देने हैं। ये कट देने के बाद इस पट्टी को अभी हम राइट साइड में टर्न करेंगे और इसके ऊपर के हिस्से में हम एक टॉप की स्टिच देंगे ताकि यहाँ पर बैठ जाए।
ये स्टिच हो जाने के बाद अभी हमें जो हमने रेडी किए हैं पीस, उनको यहाँ पर अटैच करना है। ये नीचे का हिस्सा हमने अभी यहाँ लॉक नहीं किया है तो इसके नीचे इन पीसेस को हम अटैच करेंगे और इसके ऊपर ऊपर सिलाई लेंगे। ऊपर का कुछ हिस्सा हमने प्लेन रखा है, ये शोल्डर जॉइनिंग में जाएगा और फिर इसके आगे हम थोड़ा सा गैप रखते हुए आगे से आगे इन पीसेस को अटैच इस तरह से अटैच करते हुए जाएंगे। इस तरह से ये सारे पीस हमारे यहाँ अटैच हो गए हैं, देखिए। और अभी हम यहाँ एक एक बीड्स अटैच करेंगे। इसके बाहर की साइड में हमें एक बीड अटैच करना है और जो ये हमारे पीस हैं उसका हल्का सा नोक यहाँ पर सुई के साथ अटैच करते हुए हम यहाँ रॉन्ग साइड में जाएंगे ताकि ये यहाँ पर बैठा हुआ रहे। आप चाहें तो इसके नीचे ग्लू से भी थोड़ा चिपका सकते हैं ताकि ये पूरा यहाँ पर सेट रहेगा। इसी तरह से आगे से आगे ये बीड्स हमें अटैच करने हैं सारे इन्हीं पीसेस पे। इस तरह से देखिए हमने ये बीड्स अटैच कर दिए हैं और इनके बीच में जो गैप है उसमें हमने एक एक मोती का बटन अटैच किया है और ये हमारी डिज़ाइन बन के कंप्लीट है। सिंपल सी पर बहुत सुंदर सी डिज़ाइन है ये। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए आगे और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.